आज की कल क्लास में हम लोग हम लोगों को बात करनी है उच्चतम न्यायालय की अधिकारिताओं की। और उसके पहले जब हम लोग बात कर रहे थे कि उच्चतम न्यायालय का संविधान में स्थान क्या है, उसी में एक और बात ऐड करनी है हमें कि भारत चूँकि राज्यों का संघ है, अर्थात उसका ढांचा परिसंघीय भी है राज्यों के अवस्थिति के कारण, तो परिसंघ में जो न्यायालय होता है उसको हम federal court कहते हैं, परिसंघीय न्यायालय। तो भारत का उच्चतम न्यायालय भारत का परिसंघीय न्यायालय भी है, अर्थात यहाँ राज्यों के स्तर पर उच्चतम न्यायालय का प्रावधान नहीं है। उसी की बात हम लोग यहाँ पर करेंगे। उच्चतम न्यायालय federal न्यायालय के रूप में उच्चतम न्यायालय, उसकी चर्चा हम लोग पहले करते हैं, फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो अधिकारिताओं पर आएंगे। federal न्यायालय के रूप में उच्चतम न्यायालय, एक नज़र डालते हैं हम लोग इसके <clears throat> provision पर। अनुच्छेद 135 है, यहाँ लिखा है कि विद्यमान विधि के अधीन federal न्यायालय की अधिकारिता और शक्तियों का उच्चतम न्यायालय द्वारा प्रयोक्तव्य होना। क्या है कि जब तक संसद विधि द्वारा अन्यथा उपबंध न करे तब तक उच्चतम न्यायालय को भी किसी ऐसे विषय के संबंध में जिसको अनुच्छेद 133 या अनुच्छेद 134 के उपबंध लागू नहीं होते हैं, अधिकारिता और शक्तियां होंगी यदि उस विषय के संबंध में संविधान के प्रारंभ से ठीक पहले किसी विद्यमान विधि के अधीन अधिकारिता और शक्तियां federal न्यायालय द्वारा प्रयोक्तव्य थीं। तो 132 में तो संवैधानिक मामलों में अपील है, 133 में सिविल मामलों में है और 134 में आपराधिक मामलों में, दांडिक मामलों में। ये अनुच्छेद यह कह रहा है कि अगर ऐसी कोई, ऐसा कोई विषय है जो अनुच्छेद 133 और 134 के तहत गवर्न नहीं होता, उसके अंदर शामिल नहीं होता, लेकिन उस पर न्यायालय के विचार की ज़रूरत है, तो उच्चतम न्यायालय की शक्ति वही होगी जो संविधान के प्रारंभ के पहले federal न्यायालय को प्राप्त थी, जिस federal न्यायालय का उल्लेख हम भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत देखते हैं। तो इसका अर्थ यह हो गया कि उच्चतम न्यायालय ही भारत का federal न्यायालय भी होगा और राज्यों के स्तर पर उच्चतम न्यायालयों का प्रावधान नहीं होगा, जैसा कि हमें अमेरिका के परिसंघ में दिखाई देता है।
और यह प्रावधान भारत की सर्वोच्चता, उच्चतम न्यायालय की सर्वोच्चता को भी सिद्ध करता है। इसी की बात हमें लिखनी है। एक पैराग्राफ लिखिए इसमें कि अनुच्छेद एक में भारत राज्यों का संघ है। अनुच्छेद एक में भारत राज्यों का संघ है, अर्थात इसका चरित्र परिसंघीय और आत्मा एकात्मक है। इसका चरित्र परिसंघीय और आत्मा एकात्मक है। इसी कारण भारत का उच्चतम न्यायालय न्यायतंत्र, भारत का उच्चतम न्यायालय त्रिभुजाकार न्यायिक ढांचे के शीर्ष पर अवस्थित है। त्रिभुजाकार न्यायिक ढांचे के शीर्ष पर अवस्थित है। अनुच्छेद 124 खंड 1 में, अनुच्छेद 124 खंड 1 में यह कहा गया है कि भारत का एक उच्चतम न्यायालय होगा, भारत का एक उच्चतम न्यायालय होगा, अर्थात संघ और राज्यों के लिए, अर्थात संघ और राज्यों के लिए एक ही उच्चतम न्यायालय का उल्लेख है, एक ही उच्चतम न्यायालय का उल्लेख है। इससे यह भी सिद्ध होता है, इससे यह भी सिद्ध होता है कि भारत एक संघ है और यहां उसके चरित्र के परिसंघीय होने के बावजूद, उसके चरित्र के परिसंघीय होने के बावजूद वास्तविक परिसंघों के समान, राज्यों के स्तर पर उच्चतम न्यायालय का प्रावधान नहीं है। वास्तविक परिसंघों के विपरीत, वास्तविक परिसंघों के विपरीत राज्यों के स्तर पर उच्चतम न्यायालय का प्रावधान नहीं है। ऐसी स्थिति में उच्चतम न्यायालय को ही भारत के federal न्यायालय की शक्तियां दी गई हैं। उच्चतम न्यायालय को ही भारत के federal न्यायालय की शक्तियां दी गई हैं। ऐसे न्यायालय का प्रावधान, ऐसे न्यायालय का प्रावधान भारत शासन अधिनियम 1935 से प्रेरित है। भारत शासन अधिनियम 1935 से प्रेरित है। पारा करके संविधान के अनुच्छेद 135 में, संविधान के अनुच्छेद 135 में यह उल्लेख है कि जो विषय अनुच्छेद 133 और अनुच्छेद 134, ये हो गए दोनों, अनुच्छेद 133 और अनुच्छेद 134 से के तहत नहीं आते, नहीं आते उन विषयों पर, उन विषयों पर भारत के उच्चतम न्यायालय को federal न्यायालय की शक्तियां प्राप्त होंगी, federal न्यायालय की शक्तियां प्राप्त होंगी, राइट।
भारत में federal न्यायालय की स्वतंत्रता सुनिश्चित करने के लिए, भारत में federal न्यायालय की स्वतंत्रता सुनिश्चित करने के लिए उसके न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते भी, उसके न्यायालय के वेतन और भत्ते भी भारत की संचित निधि पर भारित हैं, भारत की संचित निधि पर भारित हैं, राइट। तो ये अलग से एक छोटा सा प्रश्न बन सकता है कि भारत का उच्चतम न्यायालय federal न्यायालय है, कैसे है और उसका महत्व क्या है, इस रूप में हम इसको देख सकते हैं, राइट। अब हम लोग बात कर रहे हैं उच्चतम न्यायालय की अधिकारिताओं की। अधिकारिता का मतलब होता है कार्य क्षेत्र या क्षेत्राधिकार, जहां तक न्यायालय की शक्तियां प्रभावी हैं। तो कहा जाएगा संरचना की दृष्टि से और कार्य की दृष्टि से। तो ऐसे भी लिख सकते हैं हम लोग, पहले पहले यह लिखे राजनीतिक ढांचे का संरक्षण है और यह राज्य नागरिक शक्ति संबंधों का संतुलन है। अब लिखा जाएगा प्रकार। एक है और इसमें भी हो गया प्रकार। एक सौ उनतालीस। चार तरह की अधिकारिताएं हैं संविधान में उल्लिखित। अनुच्छेद हमने यहाँ लिख ली है कि एक तरफ ये राजनीतिक ढांचे का संरक्षण करता है और दूसरी तरफ राज्य नागरिक शक्ति संबंधों का संतुलन करता है। इस तरीके से हम इसका वर्गीकरण कर सकते हैं। अब एक एक करके बात करेंगे। सबसे पहले आरंभिक का मतलब होता है कि किसी मामले को पहली बार जिस न्यायालय में लाया जाए उस अधिकारिता को कहते हैं आरंभिक। जब भी किसी मामले को पहली बार जिस न्यायालय में लाया जाएगा तो न्यायालय की ऐसी अधिकारिता को जिसके तहत पहली बार कोई मामला उसके पास लाया जा रहा है तो उसको कहा जाएगा आरंभिक अधिकारिता, राइट। कुछ मामले ऐसे हो सकते हैं जो केवल उसी न्यायालय में लाए जाएं तो उसको कहा जाएगा अनन्य अधिकारिता, एक्सक्लूसिव जुरिस्डिक्शन। तो ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन का मतलब हो गया कि फर्स्ट टाइम किसी मामले को हमने उस न्यायालय में लाया है, और एक्सक्लूसिव का मतलब हो गया कि वो मामला उसी न्यायालय में लाया जा सकता था। तो सामान्यतः हम यह कहते हैं कि जिस न्यायालय के पास आरंभिक अधिकारिता स्पष्ट रूप से लिखी होती है उसी आरंभिक अधिकारिता के अर्थ में उसकी अनन्य अधिकारिता भी शामिल होती है, एक्सक्लूसिव जुरिस्डिक्शन भी होती है उसकी, राइट।
लिखिए इसमें, किसी न्यायालय की आरंभिक अधिकारिता, किसी न्यायालय की आरंभिक अधिकारिता उसकी वह अधिकारिता है जिसके आधार पर पहली बार कोई मामला, पहली बार कोई मामला उसके समक्ष लाया जाता है। पहली बार कोई मामला उसके समक्ष लाया जाता है। जिन न्यायालयों को स्पष्ट रूप से, जिन न्यायालयों को स्पष्ट रूप से आरंभिक अधिकारिता दी जाती है उसके अर्थ में उसकी अनन्य अधिकारिता भी शामिल होती है। अर्थात किसी मामले को केवल उसी न्यायालय में लाया जा सकता है, किसी मामले को केवल उसी न्यायालय में लाया जा सकता है, राइट। भारत के उच्चतम न्यायालय को अनुच्छेद 131 में लिखा है, भारत के उच्चतम न्यायालय को अनुच्छेद 131 में आरंभिक अधिकारिता दी गई है, जिसके अर्थ में उसकी अनन्य अधिकारिता भी शामिल है, जिसके अर्थ में उसकी अनन्य अधिकारिता भी शामिल है। कैसे है इसको देखें। अब हम अभी हम लोगों ने लिखा कि किसी न्यायालय को स्पष्ट रूप से आरंभिक अधिकारिता जब दी जाती तो यहां लिखा है उच्चतम न्यायालय की आरंभिक अधिकारिता।
लिखा है भारत सरकार और एक या अधिक राज्यों के बीच, या एक ओर भारत सरकार और किसी राज्य या राज्यों और दूसरी ओर एक या अधिक अन्य राज्यों के बीच, या दो या दो अधिक राज्यों के बीच, यूनियन स्टेट और स्टेट स्टेट, किसी विवाद में, आगे देखिए क्या लिखा है, यदि और जहां तक उस विवाद में विधि का या तथ्य का ऐसा कोई प्रश्न अंतर्वलित है जिस पर किसी विधिक अधिकार का अस्तित्व या विस्तार निर्भर है, तो और वहां तक अन्य न्यायालयों का अपवर्जन करके उच्चतम न्यायालय को आरंभिक अधिकारिता होगी। कई शर्तें हैं। क्या क्या है कि राज्यों के बीच का विवाद हल करता है या और कैसा विवाद, तो ऐसा कोई भी मुद्दा जिस पर विवाद है जिसके कारण किसी के विधि विधिक अधिकार का उल्लंघन हो रहा है और उसमें विधि का या तथ्य का कोई प्रश्न शामिल है जिसके कारण विधिक अधिकार का उल्लंघन हो रहा है, उस विवाद का समाधान उच्चतम न्यायालय करेगा। एक बात तो यह है। दूसरी बात क्या है कि परंतु उक्त अधिकारिता का विस्तार उस विवाद पर नहीं होगा जो किसी ऐसी संधि, करार, प्रसंविदा, वचनबद्ध सनद या वैसी अन्य लिखत से उत्पन्न हुआ है जो इस संविधान के प्रारंभ से पहले की गई थी या निष्पादित की गई थी और ऐसे प्रारंभ के पश्चात प्रवर्तन में है या जो यह उपबंध करती है कि उक्त अधिकारिता का विस्तार ऐसे विवाद पर नहीं होगा। तो 26 जनवरी 1950 के पहले यदि किसी संधि, समझौते, अनुबंध, संविदा किसी के आधार पर अगर कोई मुद्दा उभर कर आया है तो उस पर आरंभिक अधिकारिता लागू नहीं होगी। राइट, ये दो बातें हैं इसमें। केंद्रीय विधियों की संवैधानिक वैधता से संबंधित प्रश्नों के बारे में उच्चतम न्यायालय की अनन्य अधिकारिता संविधान के 43वें संशोधन अधिनियम 1977 की धारा 4 से लोप किया गया था। कहाँ था? केंद्रीय विधियों की संवैधानिक वैधता से संबंधित प्रश्नों की, उसके लिए जो अनन्य अधिकारिता थी वो समाप्त कर दी है और बाकियों के लिए उसकी अनन्य अधिकारिता बनी हुई है। इसमें क्या लिखना है हमें? संघ राज्य विवादों का समाधान।
कोई प्रश्न शामिल है जिसके कारण विधिक अधिकार का राज्य राज्य की या संघ राज्य के किसी के विधिक अधिकार का उल्लंघन हुआ है, इन पर आरंभिक अधिकारिता लागू होगी। इसके बाद क्या है? तथा अंतर्राज्यीय पर यह अधिकारिता प्रभावी नहीं है, अधिकारिता प्रभावी नहीं है, राइट। इसके बाद हमें बात करनी है परामर्शी अधिकारिता की। एक और बात उच्चतम न्यायालय में ध्यान में रखनी है कि उच्चतम न्यायालय के जो निर्णय होते हैं वो सभी न्यायालयों पर बाध्यकारी होते हैं, राइट। अब बात करें हम लोग 143 जो है परामर्शी अधिकारिता।
गौर करना है, दो बातें हैं। उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की राष्ट्रपति की शक्ति। यदि किसी समय राष्ट्रपति को प्रतीत होता है कि विधि या तथ्य का कोई ऐसा प्रश्न उत्पन्न हुआ है या उत्पन्न होने की संभावना है जो ऐसी प्रकृति का और ऐसे व्यापक महत्व का है कि उस पर उच्चतम न्यायालय की राय प्राप्त करना समीचीन है, तो वह उस प्रश्न को विचार करने के लिए उस न्यायालय को निर्देशित कर सकेगा और वह न्यायालय ऐसी सुनवाई के पश्चात जो वह ठीक समझता है राष्ट्रपति को उस पर अपनी राय प्रतिवेदित कर सकेगा। मतलब नहीं भी कर सकता, उस पर बाध्यकारी नहीं। लेकिन दूसरा क्या कह रहा है कि राष्ट्रपति अनुच्छेद 131 के परंतुक में किसी बात के होते हुए भी इस प्रकार के विवाद को जो उक्त परंतुक में वर्णित है राय देने के लिए उच्चतम न्यायालय को निर्देशित कर सकेगा और उच्चतम न्यायालय ऐसी सुनवाई के पश्चात जो वह ठीक समझता है राष्ट्रपति को उस पर अपनी राय प्रतिवेदित करेगा। यहाँ बाध्यकारी है, मतलब ये संविधान के प्रारंभ के पहले यदि किसी संधि, समझौता, करार, संविदा से के विषय पर कोई ऐसा विवाद उत्पन्न हो गया है जिसमें विधि का या तथ्य का प्रश्न शामिल है और राष्ट्रपति उस पर अपनी राय मांगता है जिस पर उच्चतम न्यायालय की आरंभिक अधिकारिता लागू नहीं होती, तो अगर उस पर राय मांगता है वह, तो उस पर उच्चतम न्यायालय अपनी राय देगा राष्ट्रपति को। इसका मतलब है कि यहां लिखा है कि द कोर्ट, द सुप्रीम कोर्ट में, यहां लिखा है, इसमें लिखा है मे, इसमें लिखा है शैल। इसका मतलब कि 143 खंड 2 का जो प्रावधान है उस पर उच्चतम न्यायालय अपनी राय देने के लिए बाध्य है और पहला जो खंड है उस पर अपनी राय देने के लिए वह बाध्य नहीं है। दो बातें हैं इसमें। ध्यान को और क्या रखना है कि विधि या तथ्य का कोई ऐसा प्रश्न उत्पन्न हुआ है जो व्यापक महत्व का है। इसका मतलब कि सामाजिक आर्थिक विषयों पर ऐसे परामर्श नहीं मांगे जा सकते। अब चूंकि संविधान से संबंधित यह मुद्दा है तो जब भी परामर्श देता है उच्चतम न्यायालय तो न्यूनतम 5 न्यायाधीशों की खंडपीठ का होना अनिवार्य है, संवैधानिक पीठ, राइट। इसी की बात लिखनी है अब हमें।
जनहित के व्यापक महत्व वाले ऐसे विषय शामिल है। राष्ट्रपति परामर्श की मांग कर सकता है। सुनवाई करने की प्रक्रिया न्यायालय का विवेकाधिकार है और ऐसा परामर्श देने के लिए न्यायालय बाध्य नहीं है, दे भी सकता है, नहीं भी दे सकता। ये 143 खंड एक की बात है। खंड दो में क्या है? उन विषयों पर जो संविधान के प्रारंभ के पूर्व उत्पन्न हुए हैं, राष्ट्रपति परामर्श की मांग कर सकता है। ऐसा परामर्श देना न्यायालय पर बाध्यकारी है, लिखा है उसमें shall give the advice, right. अगला पॉइंट लिखेंगे इसमें अलग से कि अब तक न्यायालय द्वारा सात अवसरों पर परामर्श दिया गया है, सात अवसरों पर परामर्श दिया गया है। न्यायालय द्वारा ऐसा परामर्श देने के लिए, न्यायालय द्वारा ऐसा परामर्श देने के लिए न्यूनतम पाँच न्यायाधीशों की खंडपीठ का होना अनिवार्य है। न्यूनतम पाँच न्यायाधीशों की खंडपीठ का होना अनिवार्य है। लेकिन सामाजिक आर्थिक विषयों तथा उच्चतम न्यायालय द्वारा दिए गए, पहले दिए गए निर्णयों, सामाजिक आर्थिक विषयों तथा उच्चतम न्यायालय द्वारा पहले दिए गए निर्णयों पर परामर्श की मांग नहीं की जा सकती, पर परामर्श की मांग नहीं की जा सकती।